Hello dear students, welcome welcome to all of you. Success Gyan classes में आप सभी का स्वागत है। मैं नवनीत गौतम आप सबका welcome करता हूं। डियर स्टूडेंट्स, आपकी आज क्लास स्टार्ट हो चुकी है मैथ्स की Number System. Number System एक बहुत ही ब्रॉड चैनल है, एक बड़ा ओ सॉरी बड़ा टॉपिक है, जिसमें हम Number System में भी आज जो क्लास रहेगी बच्चे आपकी वो क्लासिफिकेशन से रहेगी। क्या रहेगी? Number System में जो हम करने वाले हैं वो क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स, नंबर्स कैसे बना, कहां से आए, भाज्य अभाज्य संख्याएं, प्राइम नंबर, ठीक है, होल नंबर्स, ये सब चीजें जानकारी सीखेंगे। सीधे सीधे क्वेश्चन यहां से भी आपके देखने को मिलते हैं। ठीक है, ये क्लास आपकी हर एग्जाम के लिए रहने वाली है, ऑल गवर्नमेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ये क्लास आपकी हेल्पफुल रहेगी। ओके, बाकी आपको बता दूं, आ, क्लासेज आपकी जो भी स्टूडेंट्स क्लास को देख रहे हैं, success gyan classes एप्लीकेशन आपका प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना है और सभी क्लासेज आपको क्या है वहां पर बहुत ही कम प्राइस में चीजें उपलब्ध हो जाएंगी। बाकी यूट्यूब पे भी आपको सारा कंटेंट अभी फ्री प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक, चलिए तो बच्चे स्टार्ट करते हैं Number System. क्या करते हैं? Number System. जैसा कि नाम से ही दिख रहा है आपको, Number System यानी sankhya padhdhti. संख्या, एक सेकेंड, sankhya padhdhti, ठीक है, sankhya padhdhti हिंदी में बोलते हैं हम। अब देखो, सबसे पहले नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए जिस सिस्टम की जरूरत पड़ती है उसी को क्या करते हैं हम? Number System कहते हैं। दोबारा सुनेंगे, नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए जिस सिस्टम की जरूरत पड़ती है उसको Number System कहते हैं। ठीक है, और नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए बहुत से सिस्टम है, नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए तो बहुत से सिस्टम है। ठीक है, तो उनमें से जैसे एग्जाम्पल के लिए हम बात करें, एग्जाम्पल के लिए एक आता आपका डेसिमल सिस्टम। डेसिमल सिस्टम, इसमें जो डिजिट होते हैं टेन डिजिट होते हैं बच्चे, क्या होते हैं? टेन डिजिट। ठीक, दूसरा आ जाता है आपका बाइनरी, बाइनरी सिस्टम। ठीक है, इसमें जीरो वन डिजिट। एक आ जाता है आपका हेक्सा डेसिमल सिस्टम, इसमें सिक्सटीन डिजिट होता है आपका। ठीक है, एक आ जाता है आपका ऑक्टा ऑक्टा डेसिमल सिस्टम, ठीक है, सिस्टम। अब देखो, जैसा कि मैंने बताया कि नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए जिस सिस्टम की जरूरत पड़ती है उसे Number System कहते हैं। और नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए बहुत से सिस्टम है, लेकिन हम जिस सिस्टम का प्रयोग करते हैं उसे कहते हैं बच्चे डेसिमल सिस्टम। हम जो कुछ कौन सा करते हैं, डेसिमल सिस्टम। तो बात कर लेते हैं डेसिमल सिस्टम की। डेसिमल सिस्टम यानी दशमलव, दशमलव पद्धति, ठीक है, दशमलव पद्धति। अब डेसिमल सिस्टम में कितने डिजिट होते हैं? डेसिमल सिस्टम में कितने डिजिट होते हैं? अभी अभी मैंने आपको बताया कि कितने डिजिट होते हैं, दस डिजिट होते हैं, ठीक है, यानी जीरो से लेके नाइन तक डिजिट होते हैं आपके। यानी जैसे हम बात करेंगे zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ठीक है, ये आपकी टेन डिजिट बन जाती हैं। क्या बन जाती हैं? टेन डिजिट। ये ओवरऑल क्या हो गई बच्चे? डिजिट हो गई, टेन डिजिट। इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? डिजिट, यानी अंक। अब देखो इन्हीं डिजिट्स को मिलाकर क्या बन जाता है? नंबर्स बनता है। इन्हीं डिजिट को बनाकर क्या बनता है? नंबर बनता है। एग्जाम्पल के लिए कोई भी आप नंबर ले सकते हैं। इन्हीं डिजिट को, जैसे हमने इसी डिजिट से कोई नंबर बना लिया चौंतीस सत्रह, ठीक है, ये नंबर बना लिया हमने, क्या है ये नंबर हो गया आपका। आगे स्लाइड ले लेते हैं। जैसे अभी हमने कौन सा नंबर, कोई सा भी नंबर ले लो, चौंतीस सत्रह, ठीक है, ये नंबर है आपका, ठीक है। अब इस नंबर का देखो, सबसे पहले हमें जब पता होना चाहिए इसका place value and face value numbers का। सबसे पहले तो देखो इसका क्या होना चाहिए आपका प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, और ये भी डिजिट ये भी पता होना चाहिए कि ये कौन कौन से नंबर्स पर आपका इसका न्यूमरेशन सिस्टम जो होता है, हमारा जो प्रणाली है इंडियन प्रणाली, उसके अकॉर्डिंग ये कितने पे आ जाएगा आपका, वंस पे आ जाएगा, टेंस पे आ जाएगा, थाउजेंड्स पे आ जाएगा और ये हंड्रेड पे आ जाएगा, ठीक है। ये तो चीजें आपको क्लियर होगी, बेसिक चीजें हैं, ठीक है, इसको बताने के लिए ज्यादा वो नहीं है। अब देखो हम बात करते हैं इस नंबर्स को। जब हम इस नंबर को क्लियर करते हैं क्लासिफिकेशन, तो इसकी एक तो होती है बच्चे प्लेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू, और एक होती है फेस वैल्यू। क्या होती है? फेस वैल्यू। यानी प्लेस वैल्यू स्थानीय मान और आपका जो फेस वैल्यू है वो क्या है, जातीय मान या बोल सकते हैं अंकीय मान। ठीक है, यहां से भी कहीं ना कहीं आपको किसी ना किसी एग्जाम में एक क्वेश्चन सिंपल सा, ये छोटा क्वेश्चन है, देखने को भी मिल जाता है प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू से। अब देखो ये नंबर था चौंतीस सत्रह, अब इसी की हम बात कर लीजिए। जब हम स्थानीय मान निकालते हैं इस नंबर का, क्या निकालते हैं, स्थानीय मान। मान लीजिए मैंने सेवन का स्थानीय मान निकालना है, तो सेवन कौन से डिजिट पर है, वंस डिजिट पर है, इकाई यूनिट पर है, तो मैं वन का मल्टीप्लाई करूंगा। ठीक है, कितना हो जाएगा आपका सेवन, इसका क्या हो जाएगा बच्चे, स्थानीय मान हो जाएगा। अब आ जाता वन का, मैं निकालूंगा वन का स्थानीय मान, तो कितने टेंथ डिजिट पर है, ठीक है, तो टेंस मल्टीप्लाई यानी इसका टेन क्या हो जाएगा आपका स्थानीय मान हो जाएगा। अब आ जाती है फोर, फोर का स्थानीय मान निकालना है हमको, तो फोर कितने डिजिट पर है, ये थाउजेंड पर, तो कितना हो जाएगा चार सौ इसका स्थानीय मान हो जाएगा। उसके बाद हम थ्री एंड थ्री का बताते हैं कि थ्री का स्थानीय मान क्या होगा, प्लेस वैल्यू, तो वो कितना हो जाएगा, थाउजेंड डिजिट पर है, हजार से मल्टीप्लाई करेंगे तीन हजार। तो आप चीजें समझ पा रहे होंगे कि इस टॉप, इसको प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू वाला टॉपिक तो आप स्थानीय मान और जातीय मान यहीं सीख गए। अब आती है बात जातीय मान पर। तो जातीय मान देखो कोई भी नंबर है उसका जो भी अंक है, और मान लीजिए सेवन का जातीय मान पूछ लिया या अंकीय मान पूछ लिया आपका, ये बच्चे अंकीय हो गया, एक मिनट, अंकीय, ठीक है, मान। अब जातीय या अंकीय मान आपसे अगर पूछ लिया, ठीक है, तो ये अगर नंबर का मान लीजिए सेवन का पूछा है तो सेवन हो जाएगा, वन का पूछा है तो वन हो जाएगा, फोर का पूछा है तो फोर हो जाएगा, और थ्री का पूछा है तो थ्री। तो जातीय मान यानी आपका फेस वैल्यू क्या हो जाएगी, सेम हो जाती है। ठीक है, चलिए अब तो यहां तक तो आपको सभी को क्लियर होगा, किसी को कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। ओके, चलो अब देखो सबसे पहले हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स। क्या क्लासिफिकेशन, स्पेलिंग पे मत जाना, एस यहां पर थोड़ा टाइपिस्ट ने एरर कर दिया है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर, संख्याओं का वर्गीकरण। अब देखो संख्याओं का वर्गीकरण तो तभी कर सकते हैं जब संख्याएं एक कंबाइंड होंगी यानी मिक्स होंगी, बहुत सारी संख्या, जब तो उनको तोड़ सकते हैं हम। मान लो सिंगल डिजिट है उसको तोड़ सकते हैं, नहीं तोड़ सकते। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है, हम बात करेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर की। ठीक है, उसी को तो हम तोड़ सकते हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉम्प्लेक्स नंबर्स यानी हम बात करेंगे सम्मिश्र संख्याएं, सम्मिश्र संख्याएं। ओके, अब इनको हमने क्या किया, क्लासिफिकेशन, सम्मिश्र संख्याओं को हम क्या क्लासिफिकेशन कर सकते हैं।
जब हमने सीमित संख्याओं क्लासिफिकेशन की हम जब बात करते हैं, दो पार्ट में हमने स्टूडेंट्स को किया। पहला क्या हो जाएगा आपका? रियल नंबर, रियल नंबर यानी वास्तविक, वास्तविक संख्या, ठीक है। दूसरा हो जाएगा आपका imaginary numbers, imaginary, imaginary number यानी काल्पनिक, काल्पनिक संख्या, काल्पनिक संख्याएँ, ठीक है। वास्तविक नंबर, रियल नंबर और काल्पनिक नंबर। अब काल्पनिक नंबर की बात करें तो काल्पनिक नंबर का वैसे देखो इधर थोड़ा कट रहा है, इसको मैं दोबारा लिख देता हूं, चलो थोड़ा सा इधर साफ लिख देते हैं। इस इमेजिनरी नंबर्स यानी काल्पनिक, काल्पनिक संख्याएँ। वैसे तो देखो काल्पनिक संख्याओं का आपका मैथ्स में कोई यूज नहीं है, ठीक है। काल्पनिक संख्याएँ जिन्हें हम सिर्फ कल्पनाओं में सोच सकते हैं, इसको हम किससे डिनोट करते हैं? आयोटा, आई से डिनोट करते हैं। जैसे रूट में क्या होता है, माइनस में मान हो आपका, माइनस वन हो, रूट में माइनस में मान नहीं हो सकता कभी, हम सिर्फ सोच सकते हैं इस चीज को, ठीक है। क्या कर सकते हैं, इस आई स्क्वायर आयोटा स्क्वायर करेंगे तो क्या माइनस वन, तो इस वैल्यू को हम क्या कर सकते हैं बच्चे, हमेशा सिर्फ सोच सकते हैं। क्या कर सकते हैं, सोच सकते हैं। अब बात करते हैं वास्तविक संख्याओं की। क्या बात करते हैं हम, वास्तविक संख्याओं की। तो माइनस इनफाइनाइट, माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक सारी संख्याएँ, सारी संख्याएँ रियल नंबर होती हैं, रियल नंबर, रियल नंबर्स होती हैं, ठीक है, नंबर होती हैं। ये आप साथ के साथ नोट कर सकते हैं, बाकी इसकी ज्यादा इतनी डीप नहीं, पर नोट कर लीजिए। इससे आगे जब हम आगे आगे बात करेंगे तो सबसे चीजें क्या क्वेश्चन यहां से सीधा सीधा आपसे पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन आ जाएगा, क्या एक अभाज्य संख्या है, क्या एक भाज्य संख्या है, इस तरीके को क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाएंगे। जीरो क्या है, प्राइम है या प्राइम, प्राइम नंबर है या कंपोजिट है, इस तरीके क्वेश्चन आपको मिलेंगे। जब तक आप इन चीजों को क्लासिफिकेशन को सही से नहीं सीख पाएंगे तब तक इन चीजों को नहीं जान पाएंगे, ठीक है। चलो तो अब आप आगे, आगे हम बात करते हैं इमेजिनरी नंबर्स का तो हमारा कोई सिलेबस में कोई पैटर्न नहीं है, तो अब हम बात करते हैं रियल नंबर की, ठीक है। रियल नंबर, देखो रियल नंबर्स या वास्तविक संख्या है, वास्तविक संख्या है, ठीक है। अब रियल नंबर को भी हमने क्या किया है, डिवाइड कर दिया है, ठीक है। जब हम रियल नंबर का क्लासिफिकेशन करेंगे हम, एक सेकेंड, रियल नंबर, ठीक है। देखो रियल नंबर को हम जब वास्तविक संख्या को डिफाइन करेंगे तो सबसे पहले हम किसमें डिफाइन करेंगे, एक तो डेसिमल, एक सेकेंड, डेसिमल, और इधर आ जाएगा आपका इंटीजर, इंटीजर्स, ठीक है, पूर्णांक यानी दशमलव, दशमलव संख्याएँ, और आपकी यहां से इधर आ रहा शो हो रहा है पूर्णांक, ठीक है, पूर्णांक। अब देखो सबसे पहले हम दशमलव डेसिमल की बात कर लेते हैं। क्या बात कर लेते हैं, दशमलव की, ठीक है। तो पहला सबसे पहले ये क्या होता है आपका रिपीटिंग, पेन चेंज कर ले रहे हैं। डेसिमल में हम जब बात करते हैं तो आता है आपका रिपीटिंग या रिकरिंग, रिकरिंग, रिपीटिंग या रिकरिंग, यानी हम कहेंगे इसे पुनरावर्ती, बार बार पुनरावर्ती, बार बार पुनरावर्ती। कलर शो हो रहा है, ठीक है, बार बार पुनरावर्ती। अब देखो सबसे पहले हम समझ लेते हैं। देखो अब हमारा कोई नंबर हमने लिया डेसिमल 0.5, ठीक है, अब 0.5 है, ठीक है। अब क्या मैं इसको 0.5 है, इसको मैं फ्रैक्शन फॉर्म में भी लिख सकता हूं, इसको तो सीधा पॉइंट है दशमलव, तो इसको क्या लिख सकता हूं मैं, फाइव बाई टेन लिख सकता हूं। और भी मैं इसको सिंप्लीफाई कर सकता हूं। इसी प्रकार आगे अगर मेरा नंबर आ गया, मान लीजिए कोई नंबर 0.444, ठीक है, रिपीट हो रहा है, क्या मैं इसको शांत कर सकता हूं? एक मिनट, ठीक है, थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन क्लियर कर देता हूं आपको एक बार और, इससे समझाने से पहले समझो इस बात को। देखो इसको क्या कर सकते हैं हम, टर्मिनेट कर सकते हैं। एक सेकेंड, बोर्ड में थोड़ा सा इश्यू हो रहा है technical. Terminating decimal, terminating decimal यानी शांत डेसिमल। क्या बात करेंगे बच्चे? शांत, शांत दशमलव। अब शांत दशमलव में हम बात कर रहे थे, ठीक है, शांत दशमलव को ही हम क्या बात कर सकते हैं, हम पी वाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, फॉर्म में लिख सकते हैं। ये चीजें आप नोट करते जाइए, पी वाई क्यू के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं शांत दशमलव को। अब जैसे उदाहरण के लिए, एग्जाम्पल के लिए समझिए, देखो हम बात करते हैं, नंबर लिया हमने, यहां तक आपको शो हो रहा होगा क्लियर, 0.5, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं बच्चे, फाइव बाई टेन लिख सकता हूं, क्लियर है। उसी प्रकार अगर आपको रिपीटिंग आ गया 0.444, तो मैं इसको क्या रूप में लिख सकता हूं, जब बार बार रिपीट हो रहा है फोर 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 मैं लिख सकता हूं फोर पर बार। जब कोई भी नंबर रिपीट होता है तो उसके ऊपर हम बार लगाकर उसको टर्मिनेट कर देते हैं, ठीक है। और इस बार को ही मैं क्या लिख सकता हूं बच्चा, आगे आगे अगर हम लिखता हूं तो मैं इसको फोर बाई नाइन लिख सकता हूं। जब इसको आप समझ पाएंगे आगे और एक्सप्लेन कराएंगे हम कि कैसे वार सिस्टम कैसे पढ़ाया जाता है, कैसे बार लगता है। उसी प्रकार मान लीजिए मैंने नंबर लिया आपका 0.5656, ठीक है, आगे 5656 चल रहा है ये आपका, बार बार क्या चल रहा है, 5656 चल रहा है, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, 56 पर वार। उसी प्रकार टू नंबर्स पर वार है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं आपका five six upon ninety nine, यहाँ स्पेस थोड़ा सा कम है, ठीक है, क्या हो जाएगा, five five six upon ninety nine हो जाएगा। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल के लिए आपने पूरा समझा कि पी वाई क्यू के फॉर्म में भी हम इनको लिख सकते हैं शांत दशमलव को, और ठीक है, क्या लिख सकते हैं, पी वाई क्यू के फॉर्म में हम इनको लिख सकते हैं। ठीक है, और जो भी हमारी परिमेय संख्या होती है वो पी वाई क्यू के फॉर्म में ही लिखी जा सकती हैं। तो एक एग्जाम्पल से आप कह सकते हैं कि शांत दशमलव जो होते हैं उन्हें हम परिमेय संख्या कह सकते हैं, जिन्हें हम टर्मिनेट करके पी वाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। ओके, आगे अब देखो इसी का दूसरा पॉइंट दशमलव का ही पहला पॉइंट आपने समझा था, दोबारा से इसको करते हैं एक बार। आप समझ पाए होंगे यहां तक कि डेसिमल को एक तो रिपीटिंग रिकरिंग हो गया, ठीक है, बार बार पुनरावर्ती, और एक दूसरा हो जाएगा स्टूडेंट्स कौन सा हो जाएगा, non repeating, non repeating, non repeating, non recurring, यानी बार बार पुनरावर्ती नहीं, बार बार वर्ती नहीं। यहां पर क्या होगा, पुनरावर्ती नहीं होगी। इसी को मैं क्या लिख सकता हूं बच्चे, समझेंगे आप, इसको मैं लिख सकता हूं non terminating, non terminating decimal, यानी मैं बोल सकता हूं इसको अशांत दशमलव, अशांत दशमलव। और इसी को अशांत दशमलव को भी हम क्या कह सकते हैं, इसको हम पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते। जब ये नॉन टर्मिनेटिंग है तो इसको हम क्या टर्मिनेट करके, टर्मिनेट तो कर नहीं सकते हैं, तो इसको हम पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते, पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते। एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ये जब पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, जिन संख्याओं को पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते उन्हीं को क्या बोलते हैं, आपका, आपका अपरिमेय संख्या है। ठीक है, ठीक, यहां तक आप समझ रहे होंगे। ये हो जाएगा आपका रैशनल नंबर और इनरैशनल नंबर की उत्पत्ति कहां से हो रही है, यहीं से हो रही है। अब अशांत का एक एग्जांपल ले लो, मान लो जैसे हमने कोई एग्जाम्पल ले लिया आपका zero point one two three four five nine eight seven, मतलब शांति नहीं हो रहा है, ये चलता ही चला चलते ही चला चला जा रहा है, ठीक है। वैल्यू आ जाएगी रूट टू में आ जाएगी, ठीक है, रूट थ्री आ जाएगी, इस तरीके से रूट फाइव आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्या होंगे, ये आपके इनकी जो शांत नहीं कर सकते, नॉट टर्मिनेटिंग रहेंगी, ठीक। पाई का मान बोल सकते हैं पाई, ठीक है, पाई भी क्या आ जाएगी आपकी, नॉन टर्मिनेटिंग, अशांत दशमलव में आएगी। किस में आएगी बच्चे, अशांत दशमलव में ये आपकी आएगी आएगी, ठीक है। क्लियर है सभी को यहां तक, सभी स्टूडेंट्स को, सभी को यहां तक कोई क्लियर होगा, ठीक। चलो अब आगे नेक्स्ट टॉपिक पर इसी का क्लासिफिकेशन की नेक्स्ट बात बात करते हैं, ठीक है। यहां तक किसी को कोई भी इश्यू हो तो वो कमेंट अपना ऑफलाइन कमेंट भी लिख सकता है, ठीक है, ओके। चलो अब देखो, सबसे पहले आप अभी मैंने आपको रैशनल नंबर और इनरैशनल नंबर के बारे में बताया था डेसिमल पर ही, क्या बताया अभी हमारा, पहले बैक करते हैं। देखो अभी हमने सिर्फ डेसिमल पढ़ा है बच्चे, क्या पढ़ा, डेसिमल, लेकिन हमारा अभी इंटीजर पूर्णांक बात साइड में बचा हुआ है, लेकिन डेसिमल में ही अभी हम परमेय और अपरमेय पढ़ लेंगे, रैशनल नंबर और इनरैशनल नंबर, ठीक है। चलो तो देखो अब देखो आपके सामने लिखा हुआ है परमेय संख्याएं, क्या परमेय संख्याएं, रैशनल नंबर्स। अब देखो जैसा कि आपको ऐसी सभी संख्या जिन्हें पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है उन्हें परिमेय संख्या कहते हैं। क्या, पी बाई क्यू के फॉर्म में, पी बाई क्यू के फॉर्म में जिन्हें लिख सकते हैं उनको परिमेय संख्या कहा जाता है, ठीक है। अब ये तो होता है आपका देखो अंश, ये आपको सबको पता ही है, और ये बार बार रिपीट कैसे हो जाता है, कभी कभी वर्क नहीं कर रहा है सही से। अंश और हर, ठीक। अब हम एक चीज और कह सकते हैं, Q इक्वल नॉट जीरो, ठीक है। Q इक्वल नॉट क्या होगा आपका बच्चा, जीरो होगा। Q कभी भी जीरो के इक्वल नहीं होगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए जैसे हम नंबर्स दे देते हैं आपको, वन बाई टू है तो ये क्या होगा आपका पी बाई क्यू, यहां पर Q इक्वल नॉट जीरो है, क्या है, Q इक्वल नॉट जीरो. उसी प्रकार आप देखो नंबर्स हैं, आप टर्मिनेट कर उनको कर सकते हैं। अभी एक उदाहरण दिया था पहले जीरो पॉइंट फोर फोर फोर, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर पर बार, तो इसी को आगे फोर बाई नाइन लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, फोर बाई नाइन।
ठीक, तो ये क्यू इक्वल नोट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, एक चीज सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां पर आप एक सेकंड एक सेकंड नोट करेंगे। देखो ये क्या हो गए आपके ऋणात्मक परिमेय और धनात्मक परिमेय। ठीक है, अब हम बात करते हैं जीरो। जीरो क्या है, आपने ये तो बता दिया कि पी वाई क्यू के फॉर्म में लिखे जाते हैं, वो क्या हो जाते हैं, परिमेय संख्या। लेकिन जीरो क्या है, तो जीरो यहां पर क्या हो जाएगी, परिमेय हो जाएगी। ठीक है, उसको भी बताएंगे आगे, ये नोट कर लीजिए आप, जीरो परिमेय संख्या है, नोट डाल के लिख लेंगे। ये सीधा सीधा आपसे क्वेश्चन आपसे क्या है बच्चे पूछ लिया जाता है, जीरो परिमेय संख्या है। जीरो क्या है आपकी, परिमेय संख्या है। जीरो क्या है, परिमेय संख्या है। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। देखो एक नोट लिख लीजिए, ये पहले से ही लिखा हुआ है, दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्या होती हैं। दो परिमेय संख्याओं के बीच क्या होती हैं, अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। ठीक है, अब सबसे पहले एक चीज और बताया था अभी आपको कि हमने मान लीजिए जीरो में हम वन से भाग दे रहे हैं, यानी पी वाई क्यू के फॉर्म में हमने कोई संख्या लिखी, ऐसे समझिए आप सादा। अब जीरो में हम अगर वन से भाग देंगे हमेशा तो जीरो मिलता है हमको, क्या मिलता है, जीरो मिलता है। अभी बात कर देते हैं हम जीरो में, अगर किसी डिजिट में हम जीरो से भाग करते हैं, अगर कोई डिजिट है वन टू थ्री है, उससे भाग करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है बच्चे, इनफाइनाइट मिलता है। जीरो में हम किसी डिजिट से भाग करते हैं तो जीरो मिलता है, क्या मिलता है आपका, जीरो मिल जाता है। ठीक है, ठीक है। अब देखो ये तो हो गया यहां तक। अब किसी डिजिट में हम जीरो से भाग दे रहे हैं या जीरो से जीरो में भाग दे रहे हैं तब भी क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। जैसे मैंने वन में भाग दिया जीरो से तो क्या बनेगा, इनफाइनाइट। अगर मैं जीरो से जीरो में भाग दे रहा हूं तब भी क्या बनेगा आपका, इनफाइनाइट। तो ये आपको पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, ये छोटी सी आपकी जानकारी थी। आप सब कुछ नोट में लिख लीजिए। ठीक है, देखो हम्म नोट कर लीजिए आप, सभी पूर्णांक परिमेय, सभी पूर्णांक परिमेय संख्या होती है, सभी पूर्णांक परिमेय संख्या होती हैं। All integer are rational number लिख लेंगे आप, अगर इंग्लिश वाले बच्चे भी हैं वो लिखना चाहेंगे तो, all integers are rational number या रैशनल नंबर। ठीक, आगे बात करते हैं।
सभी पूर्ण संख्याएं, सभी पूर्ण संख्याएं परिमेय, परिमेय संख्या होती हैं, परिमेय संख्या होती हैं। मेरी आवाज सुननी है, किसी को समझ नहीं आ रहा हो अगर थोड़ा भी लिखने में, बस बाकी बाकी तो साफ है, ठीक है। तो क्या हो जाता है, सभी पूर्ण संख्याएं परिमेय संख्या होती हैं। इसको भी लिख लेंगे, all whole number, whole number numbers are rational number, all whole numbers are rational numbers, ठीक है। एक लास्ट और लिखेंगे, सभी प्राकृतिक संख्याएं, संख्याएं परिमेय संख्या होती हैं, ठीक है। All natural number numbers are, all natural numbers are rational number, ठीक है, और natural number are rational number, ठीक है। तो यहां तक सभी को क्लियर हुआ कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्या होती है। अगर हम पी वाई क्यू के फॉर्म में, जैसा कि मैंने कहा कि पी वाई क्यू के परिमेय संख्या की बात करते हैं तो क्यू इक्वल not zero होता है, हमेशा क्यू के बराबर कभी जीरो नहीं आना चाहिए। तो हमने वन रखा और जीरो में अगर हम वन से भाग देंगे तो क्या आएगा, जीरो प्राप्त होगा। यानी जीरो में हम किसी भी संख्या से भाग दे रहे हैं तो हमें जीरो ही मिलेगा। लेकिन उसके विपरीत अगर किसी नंबर्स में हम जीरो से भाग देते हैं, कोई भी नंबर है एक दो तीन चार, उसमें जीरो से भाग देते हैं तो हमें क्या मिलता है, इनफाइनाइट मिलता है, ठीक है, अनंत मिल जाता है। ठीक, यहां तक क्लियर होगा। अब बात करते हैं हम अपरिमेय संख्या की, इनरेशनल नंबर्स की। देखो क्या बात करते हैं, अपरिमेय संख्या, इनरेशनल नंबर। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया इनरेशनल संख्या के बारे में, एक ऐसी संख्या है जिन्हें पी बाई क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है और मुख्यतः उन्हें रूट के अंदर ही लिखा जाता है, ठीक है, और कभी भी वो पूर्ण वर्गमूल नहीं होती हैं, ठीक है, उनको क्या कहा जाता है, परिमेय संख्या कहा जाता है। जैसे देखो पाई है, root three, root seven, root ग्यारह, ठीक है। अभी अभी मैंने आपको अशांत डेसिमल जो आपको डिफाइन कराया था नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, तो वहां पर यही चीज थी कि अपरिमेय संख्याएं, जो अशांत डेसिमल होते हैं नॉन टर्मिनेटिंग, उन्हीं को क्या बोल देते हैं फिर हम, अपरिमेय संख्या। ये अशांत डेसिमल ही तो है, रूट थ्री, पाई, सेवन, ठीक है, और रूट वन हो गया, रूट टू हो गया, ये क्या हो जाएंगे, अपरिमेय संख्या के उदाहरण हो जाएंगे। जैसा कि अब देखो पाई है, ठीक है, तो पाई क्या हो जाएगा, आसान डेसिमल हो जाएगा। लेकिन अब बात करते हैं हमसे, क्वेश्चन बच्चों का कंफ्यूजन रहता है, सर पाई का मान तो बाईस बट्टे सात है और वो तो पी वाई क्यू फॉर्म है, तो बच्चे वो कुछ जो बाईस बट्टे सात होता है वो अप्रोक्सीमेट होता है, ठीक है, क्या होता है, अप्रोक्सीमेट मान होता है। तो ठीक यहां तक आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। एक बार और लिख सकते हो आप, लिखना चाहो तो, कि पी वाई क्यू के फॉर्म में हम इनको नहीं लिख सकते हैं, पी वाई क्यू के फॉर्म नहीं लिख सकते। बाकी डेफिनेशन आपको दिख ही रही है, पी वाई क्यू के फॉर्म में हम इनको नहीं लिख सकते हैं। क्या कर सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं। ओके, चलो अब आगे चलें, नेक्स्ट टॉपिक अगला बताएं आपको। अब देखो अभी अभी मैंने क्या समझाया था, पीछे बैक जाएंगे थोड़ा सा। देखो यहां पढ़ रहे थे हम वास्तविक संख्याएं, रियल नंबर, जिसमें हम बात कर रहे थे डेसिमल की। डेसिमल हमने पढ़ा रिपीटिंग, रिकरिंग और नॉन रिपीटिंग और नॉन रिकरिंग, ठीक है। लेकिन हमारा एक पार्ट रह गया था रियल नंबर्स का, इंटीजर। कौन सा पार्ट? इंटीजर, ठीक है। अब हम इसकी बात करेंगे इंटीजर की। ओके, ठीक है, क्या बात करेंगे? इंटीजर। एक सेकेंड, इंटीजर्स नंबर यानी पूर्णांक, पूर्णांक संख्याएं। अब पूर्णांक संख्याओं को जब हम क्लासिफाई करते हैं बच्चे, किसको? पूर्णांक संख्याओं को। देखो पूर्णांक संख्याएं, तो एक तो होता है नेगेटिव इंटीजर और एक होता है आपका पॉजिटिव इंटीजर। जैसा कि अभी आपको बताया कि एक क्या होता है, नेगेटिव इंटीजर और एक आ जाएगा आपका पॉजिटिव इंटीजर।
पॉजिटिव इंटीजर। अब नेगेटिव इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर, लेकिन जीरो क्या होगा, इसमें बीच में एक अंक और आएगा आपका जीरो। जीरो क्या होगा आपका, न्यूट्रल होगा, ठीक है, जीरो होगा न्यूट्रल, न्यूट्रल, नॉर नेगेटिव और neither positive, nor positive neither positive, आपका पॉजिटिव क्या हो जाएगा। अब जैसे हमने पूर्णांक को जब हम क्लासिफाई किया तो पॉजिटिव इंटीजर और नेगेटिव इंटीजर, ठीक है। अब हम बात करेंगे बच्चे पॉजिटिव और नेगेटिव कौन कौन से हो जाएंगे, देखो समझो तो आप, नेगेटिव इंटीजर और आपके पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है। तो माइनस, यहां से हम बात करेंगे minus one, minus two, minus three, ठीक है, इस प्रकार चलता चला जाएगा और ये माइनस इनफाइनाइट तक जाएंगे, तो इनको क्या बोलेंगे हम, नेगेटिव इंटीजर। उसी प्रकार प्लस में one two three four dot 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 चलता चला जाएगा इनफाइनाइट तक। कहां चला चला जाएगा, इनफाइनाइट तक, और इसको क्या कहेंगे हम, पॉजिटिव इंटीजर कहेंगे। अब आप एक चीज आपको देखने को मिल रही होगी बच्चे कि आपने के सर पॉजिटिव इंटीजर लिखे हैं, ये तो नेचुरल नंबर मिल गया, यहां से ये संख्याएं कौन सी हो गई, एक दो तीन चार पांच, ये आपके क्या हो गई, धनात्मक नंबर हो गए, और इन्हीं को हम क्या बोल देते हैं, पॉजिटिव नेचुरल नंबर। क्या बोलेंगे, नेचुरल नंबर, ठीक है, प्राकृतिक संख्या है। एक क्वेश्चन और आता है कि होल नंबर क्या होता है, ठीक है। अभी ये तो हो गया बच्चा प्राकृतिक संख्या है, अब हम बात करें होल नंबर्स की। अगर हम इसी में क्या जीरो और ऐड कर दें, इसी संख्या में अगर हम जीरो और ले लें, जीरो वन टू, एक मिनट पेन चेंज कर लेते हैं, जैसे zero one two three four, इस प्रकार चला जाता है अनंत तक, तो इसी को पेयर को हम पूरे को क्या कहते हैं, होल नंबर कहते हैं। इसी को क्या बोलते हैं, होल नंबर। क्या बोलते हैं, होल नंबर्स बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, होल नंबर्स बोलते हैं। एक सेकेंड।
चलिए वॉइस आ रही है आपको? एक सेकेंड थोड़ा सा, ठीक है। तो यहाँ तक आप समझ चुके होंगे पूर्णांक पॉजिटिव इंटीजर और जीरो क्या होता है, न्यूट्रल होता है, ना तो ये नेगेटिव इंटीजर होता है ना ही पॉजिटिव, ठीक है। तो आगे हम इसके नेक्स्ट इस, इस बात करते हैं, ठीक है। इंटीजर को ही हम अलग अलग डिफाइन करते जाते हैं, ठीक है। अभी हमने पॉजिटिव इंटीजर नेगेटिव इंटीजर में डिफाइन किया, अब इंटीजर को दोबारा समझिए। एक सेकेंड, बोर्ड थोड़ा दिक्कत कर रहा है। इंटीजर, ठीक है, यानी पूर्णांक। अब इसको मैं हम सम और विषम में क्लासिफिकेशन करेंगे, यानी इवन नंबर और ऑड नंबर में। इंटीजर को ही इवन नंबर और ऑड नंबर। एक तो हो जाएगा आपका इवन, ठीक है, इवन नंबर, और एक हो जाएगा आपका ऑड नंबर, ऑड नंबर। अब इवन नंबर कौन सा होता है? वह संख्याएँ जो दो से विभाजित हो जाएँ, यानी सम संख्याएँ जो होती हैं, सम संख्याएँ, ठीक है, वह संख्याएँ जो दो से विभाजित हो जाए। चलो मैं नोट कर देना हूँ, बाकी आप इस इसका आपको जो पीपीटी तो अभी मिल जाएगा पीएनजी। वह संख्याएँ जो दो से पूर्णतः विभाजित, दो से क्या है, पूर्णतः विभाजित हो, वो क्या होती हैं आपकी, इवन नंबर होते हैं, ठीक। अब देखो इधर आ जाएगा आपका विषम, क्या विषम संख्याएँ। विषम संख्याएँ वो संख्याएँ होती हैं जिन्हें वह संख्याएँ जो दो से विभाजित नहीं होती हैं, वह संख्याएँ जो दो से विभाजित नहीं होती हैं।
नहीं होती हैं। जैसे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले इनकी एग्जाम्पल की। देखो इधर चलेंगे हम, आपका दो से विभाजित होने वाली टू हो जाएगा, ठीक है, माइनस टू माइनस फोर, इस प्रकार dot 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 infinite minus चलेगा। इसके बाद आ जाएंगे फोर प्लस में, ठीक है, टू फोर, इसके बाद ये भी इनफाइनाइट तक चला जाएगा। अब बात करते हैं दो से विभाज्य ना होने वाली संख्याएं, ठीक है, जैसे वन हो जाएगा, माइनस वन, माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है, माइनस फाइव हो जाएगा, इस प्रकार के डॉट डॉट माइनस इनफाइनाइट तक जाएंगी। और इधर हम प्लस में इस बात करेंगे, वन आ जाएगा प्लस का, फिर थ्री आ जाएगा और फाइव, और ये भी इनफाइनाइट तक जाएगा बच्चा, इधर का भी कहाँ तक चला जाएगा, इनफाइनाइट तक चला जाएगा। इसको थोड़ा सा चलो फाइव को हटाकर इनफाइनाइट बना देते हैं। ये कहाँ तक चला जाएगा, इनफाइनाइट तक। तो ये भी आपकी, ये तो कॉमन जानकारी है, आपको सभी को पता भी होगी, ठीक है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपसे कि सबसे छोटा आपको, सॉरी यहाँ से जीरो पूछ लिया जाता है कि जीरो क्या है। तो जीरो क्या है, इवन प्राइम है। वो मैं अभी आपको एक्सप्लेन कराऊंगा कैसे है। जीरो जो है वो इवन प्राइम है, सम, ठीक है। जीरो क्या है, इवन है। क्या है, इवन, सॉरी प्राइम नहीं, पूर्णांक, इंटीजर पढ़ रहे हैं ना हम, तो क्या इवन इंटीजर, पूर्णांक। अब देखो समझो कैसे है। आप कहोगे सर जीरो, आपने ये तो बता दिया कि जीरो क्या है, इवन इंटीजर है, सम पूर्णांक है, लेकिन है कैसे वो बता दीजिए, ठीक है। तो देखो आइए नेक्स्ट पेज पे समझते हैं। देखो हमने लिया even, even plus even, ठीक है, इवन प्लस इवन एक बार लेंगे हम, ऑड प्लस ऑड, ठीक है, एक बार ले लेंगे हम ऑड प्लस इवन, ठीक है। अब देखो अब जीरो कैसे है समपूर्णांक वो करते हैं चेक। मान लीजिए जीरो हमने रखा कि जीरो इवन है, ठीक है, और इधर भी मैंने इवन नंबर जोड़ा इसमें, ठीक है, तो क्या बना इवन इवन, आपको पता है इवन इवन, यहां से इवन आ रहा है, क्या बन, दो ही प्राप्त हो रहा है, क्या प्राप्त हो रहा है? अगर हम इवन इवन को जोड़ते हैं, दो और दो जोड़ते हैं तो चार मिलता है, मिलता है नहीं मिलता है? तो यानी इवन इवन तो इवन ही होता है। अगर मैं दो में जीरो जोड़ता हूं तो मुझे दो ही प्राप्त हो रहा है। तो इसके बाद इससे ये पता चल रहा है कि थ्योरी के मेरा जीरो जो नंबर है वो इवन है। मान लीजिए मैं अगर यहाँ दो रखता, दो प्लस दो चार होता और चार इवन होता है, क्लियर है। उसी प्रकार अगर मैंने जीरो ऐड किया इवन के साथ तो मुझे दो मिला और वो इवन है तो करेक्ट हो गया। अगर हम यहां पर जीरो को ऑड मानते हैं, मान लीजिए मैंने माना कि जीरो ऑड है, अभी तक तो हमने इवन माना था तो हमारी थ्योरी प्रूव्ड हो रही थी, सही है। मैंने माना कि जीरो ऑड है और ऑड ही नंबर मैंने एक और ले लिया तीन, जीरो प्लस तीन करेंगे, ऑड ऑड को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तीन और तीन इवन मिलता है। क्या मिलता है बच्चे? इवन मिलता है हमें, क्लियर में तो। लेकिन यहां से तीन प्लस जीरो करेंगे तो ऑड आ रहा है, यानी तीन ही प्राप्त हो रहा है, तो ये तो प्रूफ्ड गलत हो रहा है। क्या हो रहा है कि जीरो हमारा ऑड नहीं है। एक मिनट, देखो ये तीन प्राप्त हुआ हमें, वैसे ऑड ऑड करेंगे हम, प्लस करेंगे तो इवन मिलना चाहिए, लेकिन यहां तो ऑड आ रहा है, तो मैं क्लियर कह सकता हूं कि जो है जीरो है वो ऑड नहीं है, इवन ही है। ठीक है, यहां से आपका प्रूव्ड हो जाता। और भी हम नीचे और चेक कर सकते हैं, यहां पर भी हम रख के देख सकते हैं जीरो। ठीक है, मैंने मान लीजिए यहां रखा जीरो, ठीक है, प्लस प्लस के साथ इवन नंबर ले रहा हूं कोई भी, वही चीज है। ये मार्कर थोड़ा दिक्कत कर रहा है, ठीक है, जीरो रखा, जीरो के साथ प्लस कर रहा हूं मैं। अब आपको पता है ऑड प्लस इवन, मान लीजिए ऑड प्लस इवन दो और तीन को मैं पांच आ रहा है, यानी मेरा क्या आता है, ऑड आता है हमेशा बच्चे, क्या आता है, ऑड आता है, ऑड आना चाहिए, लेकिन यहां तो मुझे इवन प्राप्त हो रहा है। इससे भी मेरी थ्योरी सिद्ध हो रही है कि यहां से मुझे मिला क्या, टू मिला, और लेकिन टू नहीं आना चाहिए, ऑड आना चाहिए, ये भी रॉन्ग हो गया। ये मार्कर थोड़ा सा इशू कर रहा है, एक सेकेंड, दोबारा इसको कर लेते हैं एक बार। इस चीज को अच्छे से समझ लो क्योंकि ये यहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपसे। अगर मैंने जीरो को ऑड माना और इवन नंबर के साथ मैंने जीरो, कोई भी नंबर ले लो, दो ले लो, चार ले लो, छह ले लो, इसके साथ ऐड किया, आपको पता है ऑड और इवन का जो जोड़ होता है वो हमेशा ऑड होता है। अब मैंने इसको ऐड किया तो दो प्राप्त हुआ, होना चाहिए इवन, यानी मैं कह सकता हूं कि जीरो ऑड नहीं है, जीरो क्या है, इवन ही है। इस ये थ्योरी हमारी प्रूव्ड हो रही है। यहां से क्लियर पता चल गया कि जीरो क्या नंबर है आपका, इवन पूर्णांक है। ठीक है, यहां तक क्लियर हुआ सभी को, ये सभी को क्लियर हो जाना चाहिए। ठीक, चलो तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखो, अभी एक और पार्ट देखेंगे हम। अभी तक हमने देखो नेगेटिव और पॉजिटिव इंटीजर पढ़े, ठीक है, तो नेगेटिव, अब हम पॉजिटिव इंटीजर की बात कर लेते हैं। यहां पर धनात्मक धनात्मक पूर्णांक। समझने पे आपको ज्यादा ध्यान देना है, राइटिंग पर नहीं जाना है, ठीक है। समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर समझ लोगे तो चीजें आपके माइंड में सेट हो जाएंगी। Number System एक ब्रॉड चैनल, ब्रॉड आपका बहुत ही बड़ा टॉपिक है और सबसे उसका बेस चीज है क्लासिफिकेशन। जब तो आपको पता ही नहीं होगा कि नंबर दो सबसे छोटा क्या है, प्राइम है क्या है, अभाज्य है, भाज्य है, यानी एक क्या है, ये चीजें नहीं पता होगी तो आप कैसे चीजों को कर पाएंगे, ठीक है। तो इसको हम सबसे पहले कर लेते हैं एक बार। अभी लेक्चर, अच्छा ओके ओके। देखो अब हम धनात्मक पूर्णांक की जब बात करते हैं तो इसमें हम सबसे पहले पढ़ते हैं प्राइम। क्या पढ़ते हैं? प्राइम नंबर और कंपोजिट नंबर, ठीक है, अभाज्य संख्याएं और भाज्य संख्याएं। तो सबसे पहले प्राइम नंबर, अभाज्य, ठीक है, और कंपोजिट यानी भाज्य संख्या। अब देखो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं और भाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहली चीज आपको पता होना चाहिए, ऐसे, ऐसी संख्याएं जिनके कम से कम सिर्फ दो ही गुणनखंड हो, यानी दो ही फैक्टर हो, उनको क्या कहते हैं हम? अभाज्य संख्या कहते हैं। यानी या तो वो सेल्फ से कटें, खुद से, या वन से कटें, वन से विभाजित हो, उन्हीं को हम क्या कह देते हैं? अभाज्य संख्याएं। तो लिख लेंगे आप, ऐसी संख्याएं जिनके केवल दो ही फैक्टर यानी गुणनखंड हो, दो ही गुणनखंड हो, ओनली, ओनली टू ही इसके क्या होने चाहिए? फैक्टर होने चाहिए। एक तो हो जाना चाहिए, जब हम बात करते हैं, एक तो सेल्फ हो जाना चाहिए खुद, और एक वन होना चाहिए, ठीक है। तो उसको क्या कहेंगे हम? अभाज्य संख्याएं कहेंगे। अब सब बात कर लेते हैं। देखो अभाज्य संख्या सबसे छोटी। अब देखो दो क्या है, दो सिर्फ क्या है, खुद से कटती है और वन से कटती है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगी, अभाज्य हो जाएगी। तीन हो जाएगी, पांच हो जाएगी, सात हो जाएगी, इलेवन, इस प्रकार ये चलती चली जाएंगी, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन सीधा सीधा पूछा जाता है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, तो अगर जब तक आपको ये क्लासिफिकेशन ये चीजें नहीं पता होंगी नहीं कर सकते, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या होती है दो, ठीक है। अगर आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे छोटी इवन, इवन अभाज्य संख्या कौन सी होती है, प्राइम नंबर इवन, तो वो भी क्या हो जाती है, दो हो जाती है बच्चे, क्या हो जाती है, दो हो जाती है। अब आ जाते हैं कंपोजिट नंबर की बात करते हैं, ठीक है। देखो सीधा सीधा इसके विपरीत जाना है, ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जिनके दो से अधिक, जिनके दो से अधिक गुणनखंड हो, दो से अधिक गुणनखंड हो, उनको हम क्या बोल देते हैं, आपका भाज्य संख्याएं बोलते हैं। उनको क्या बोलते हैं, भाज्य संख्याएं बोलते हैं। तो पहली जैसे कौन सी हो जाएगी, फोर हो जाएगी आपकी, ठीक है, सिक्स हो जाएगी, इस तरीके से आगे चलता चला जाएगा, एट हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, ठीक है, डॉट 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 आगे को चला जाएगा। तो सबसे क्वेश्चन आपसे यहां भी पूछ लिया जाता है कि सबसे छोटी भाज्य संख्या क्या होगी, तो सबसे छोटी जो भाज्य संख्या क्या होगी, फोर होगी, क्योंकि इसके भाज्य संख्याओं की डेफिनेशन क्या है, ऐसी संख्याएं जिनके दो से ज्यादा क्या हो, गुणनखंड हो, उनको क्या कहा जाएगा, भाज्य संख्याएं कहा जाएगा। तो जैसे मैंने साथ के साथ बता भी दिया है, बाकी आप नोट भी कर सकते हैं। क्वेश्चन आप मैं बोल दे रहा हूं, ठीक है, नोट डाल के कि सब पहला क्वेश्चन बनेगा आपसे कि सबसे छोटी, आपकी सबसे छोटी प्राइम नंबर आपका क्या होगा, ठीक है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होगी, तो क्वेश्चन में सीधा सीधा आपको टिक कर देना है, दो होगी। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा कि सबसे छोटी प्राइम इवन प्राइम नंबर क्या होगा, यानी स्मॉलेस्ट इवन प्राइम नंबर क्या होगा, तो वो भी आपकी क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आपसे यहां से ही सीधा पूछ लेता है एक से पचास तक, क्या पूछ लेगा स्टूडेंट्स, एक से पचास तक की अभाज्य संख्या, ये सीधा सीधा क्वेश्चन पूछता है। एक से, इसको ऐसे ही लिख लो, एक से पचास तक अभाज्य संख्याएं, एक से पचास तक अभाज्य संख्याएं कितनी होती हैं, ये सीधा क्वेश्चन, तो आपको टिक करना है पंद्रह। आगे पचास से हंड्रेड तक पूछ ले, तो ये कितनी हो जाती हैं? दस, ठीक है। और ओवरऑल आपसे पूछ ले तो अब तो आप बता ही सकते हैं कि एक से लेकर सौ तक अगर पूछ ली हो तो ट्वेंटी फाइव हो जाती हैं, ठीक है। तो ये क्लियर होगा। बाकी प्राइम नंबर और वो चीजें छोटे छोटे क्वेश्चन है वो भी आप यहां से कर सकते हैं, ठीक। आगे अगला नेक्स्ट, बाकी सेशन कितना टाइम हो गया एक बार बताएंगे सर? अच्छा अच्छा, थोड़ा सा एक दो पॉइंट और ले लेते हैं। देखो को प्राइम नंबर समझ लो, को प्राइम नंबर ये होता है स्टूडेंट सह अभाज्य, थोड़ा सा समझ लेंगे, इसमें ज्यादा कुछ पूछने को आता नहीं है। ऐसे नंबर्स जिन, ऐसे जो संख्याएं हैं जिनका मैं कुछ भी कॉमन ना हो, कुछ भी कॉमन ना हो यानी कुछ भी कॉमन ना हो, यानी मैं कह सकता हूं साधारण भाषा में स्टूडेंट कॉमन ना हो यानी उनका एचसीएफ वन हो, क्या हो? एचसीएफ वन हो, तो उन्हीं को क्या कहेंगे आप, आपका सहअभाज्य संख्याएं हो जाती हैं। आ जाता है दूसरा नंबर एक और आ जाता है ट्विन प्राइम, ट्विंस प्राइम आ जाता है, ठीक है। क्या आ जाता है? ट्विंस प्राइम नंबर। तो ऐसा सेट जिनका डिफरेंस जो है अभाज्य संख्याओं का डिफरेंस टू हो, ठीक है, उन्हीं को हम क्या कह देते हैं, आपका ट्विंस प्राइम हो जाती हैं, ठीक है। तो ये क्लासिफिकेशन का वो था, ये आपकी टेबल दी हुई है, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, एप्लीकेशन पर तो नहीं आएगा, बाकी आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। ये हंड्रेड तक की आपको दे रखी है क्या अभाज्य संख्याएं, यहां से आप इनको रीड कर लीजिए, तैयार कर लीजिए, ओके। चलिए देखो, अब देखो क्वेश्चंस हैं कुछ, उनको बनाने की कोशिश करेंगे और उसके बाद आपका सेशन समाप्त कर दिया जाएगा। देखो पहला क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है, which of the following statement are true, इनमें से कौन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। लिखा हुआ प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्रा, एक प्राकृतिक संख्या है, यानी प्रत्येक पूर्ण संख्या every whole number is a natural number, क्या ये सत्य है? प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या है। अब देखो पहला ही क्वेश्चन था, प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृतिक संख्या है, कभी नहीं हो सकती। पूर्ण संख्या में तो जीरो भी शामिल है और प्राकृतिक संख्या तो एक से अनंत तक होती है, तो ये तो कभी लागू हो नहीं सकता, तो पहला तो आपका क्लोज हो गया। अब आते हैं दूसरे पे, प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या है, प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या है, बिल्कुल ठीक है। एक और नेक्स्ट है अपना, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्णांक है, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्णांक है, ये आपसे यहां से पूछा गया है, ठीक है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही रहेगा? दूसरा स्टेटमेंट जो अभी अभी है, प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या है, ये सही हो जाएगा, ठीक है। ये आपकी प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्णांक है, इसको क्लियर समझिए पहले। प्रत्येक परिमेय संख्या और एक पूर्णांक है, तो पूर्णांक कैसे हो सकती है? परिमेय संख्या पूर्णांक नहीं हो सकती है, रैशनल नंबर, ठीक है। एक अभाज्य संख्या है, अभी अभी पढ़ाया है, एक क्या है आपकी, ना तो अभाज्य है ना भाज्य है, ये भी ब्रॉड।
देखो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि n एक प्राकृतिक संख्या हो तो किस संख्या को n, n plus one, n plus two के रूप में लिखा जा सकता है। चार ऑप्शंस आपके सामने दिए हुए हैं। N की वैल्यू हमको क्या लेनी है वो आपको बताना है। The number which can be written in the form of n, n plus one, n plus two, where n is a natural number. ठीक, देखो समझो, मैंने n, देखो आपको पता है बच्चे नेचुरल नंबर क्या होता है, one two three four dot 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 इस प्रकार से चले जाते हैं आगे तक। अब मान लीजिए n का मान मैंने वन ही ले लिया सबसे पहले, और अगर मैं n का मान वन रख रहा हूं यहां पर तो n one हो गया into n plus one, one plus one two हो जाएगा, into one plus two three हो जाएगा। तो यहां से मुझे कितना मिला, सिक्स मिला, और सिक्स मेरे ऑप्शन में है, यही मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर। बाकी आप टू भी रखो थ्री भी रखो, जिससे आपका आंसर बन जाए, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ये आया है, a number is of the form ten की power nine n minus one is a always divisible by eleven for every n is a natural number. एक नंबर दस की power n minus one form का है, हमेशा ग्यारह से डिविजिबल है, क्योंकि हर n एक प्राकृतिक संख्या है। जो n है, जो पावर है, वो क्या है आपकी नेचुरल नंबर है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको बताना है। देखो आपको अभी अभी मैंने बताया कि नेचुरल नंबर वही वन टू थ्री इस तरीके से है इनफाइनाइट तक। ठीक है, अब मैं नेचुरल नंबर है टेन की पावर एन, अब मैं यहां से टेन की पावर एन जो लेता हूं, मान लीजिए मैंने वन लिया, ठीक है, तो दस की पावर जब मैं वन रखूंगा और माइनस वन तो क्या मिलेगा, दस, दस की पावर दस, दस ही रहेगा और माइनस वन कर देंगे तो नाइन आ जाएगा। क्या ये नाइन डिविजिबल है ग्यारह से? बिल्कुल भी डिविजिबल नहीं है। ठीक, ग्यारह से भी डिविजिबल नहीं है। अब मैं लेता हूं एन की वैल्यू टू ले लेता हूं, दस की पावर टू हो जाएगा माइनस वन करो तो ये कितना हो जाएगा, दस का स्क्वायर कर दो हंड्रेड, हंड्रेड माइनस वन करेंगे तो नाइनटी नाइन होगा। क्या ग्यारह से डिविजिबल है? बिल्कुल डिविजिबल है, राइट है, यानी मैं कह सकता हूं दस की पावर टू ले सकते हैं। आगे लेते हैं, दस की पावर थ्री लिया, मान लीजिए एन का मान मैंने थ्री लिया, तो ये अब माइनस वन करेंगे, दस का क्यू करेंगे आपका वन थाउजेंड एक हजार हो जाएगा, एक हजार माइनस वन करेंगे तो नौ सौ निन्यानवे, ठीक है, नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन। उसी प्रकार एन की पावर अगर मैं फोर लेता हूँ वैल्यू नेचुरल नंबर, तो ये दस का फोर करते हैं हम पावर माइनस वन, यानी दस को अगर हम पावर फोर करते हैं तो कितना मिलता है, दस हजार मिलता है आपका, टेन थाउजेंड। उसमें से वन माइनस कर लीजिए नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, तो ये तो आपका डिविजिबल नहीं हो रहा था दस की पावर क्यू, लेकिन ये डिविजिबल है। तो आप एक चीज देख पा रहे हैं कि मैंने अगर पावर इवन ली, मैंने पावर इवन ली तो ये डिविजिबल हो पा रहा है।
इवन इवन, ठीक है, पावर इवनली इवनली तो डिविजिबल हो रहा है, ये भी इवन पे हो रहा है, ये भी इवन पर। तो मैं ऑप्शन में जाता हूं, एन विषम संख्या है, बिल्कुल नहीं हो सकती, एन अभाज्य है, नहीं, सम संख्या है, ठीक है, इवन है, बिल्कुल राइट। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर बच्चे हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो दो प्राकृतिक संख्याओं के अंतर सदैव होता है। अब दो प्राकृतिक संख्याओं का अंतर सदैव होता है, ये आपसे पूछ लिया गया है, ठीक है, ये क्या होता है ये आपसे पूछा गया है, ठीक। तो ये क्या होगा, देखो चार ऑप्शंस आपके सामने है, एक पूर्णांक, एक प्राकृतिक संख्या, एक पूर्ण संपूर्ण संख्या, एक धनात्मक संख्या। तो पहला ही ऑप्शन होगा एक पूर्णांक। कैसे, कोई भी ले सकते हैं आप, प्राकृतिक संख्याओं का अंदर हम हमेशा जो रहेगा एक पूर्णांक रहेगा, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, इनको भी आप प्रैक्टिस कीजिए और क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस शीट भी मिल जाएगी पीडीएफ फॉर्मेट में, ठीक है। वीडियो ये पहली क्लास थी आपकी जो कि डेमो सेशन था। आगे की नेक्स्ट क्लास जो रहेंगी वो पेड रहेंगी पूरी तरीके से, वो जो बच्चे प्री सब्सक्रिप्शन ले लेंगे उन्हीं को शो हो पाएंगी। Okay students, okay, thank you.